ऐड हटा दिए जाते हैं, उर्दू के लफ्ज़ बदल दिए जाते हैं, मैच हारने पर मुसलमान जिम्मेदार बना दिया जाता है। ये है आज का बदलता भारत। एक वर्ग के लोग Hindutva राजनीति से इतना प्रभावित हैं जिसे एक भारतीय टीम का खिलाड़ी मुसलमान लगने लगता है, वहीं विज्ञापन में हिंदू संस्कृति का अपमान नजर आता है। आज the wire explains में करेंगे बात इस लगातार बढ़ते हुए वर्ग की, जो एक तंत्र की तरह काम करता है और विभाजन और नफरत की राजनीति को बढ़ावा देता है। इस हफ्ते बड़े कपड़ों और गहनों के ब्रांड Sabyasachi को अपनी एक कैंपेन को निरस्त करना पड़ा। इस कैंपेन में एक महिला मंगलसूत्र पहने नजर आ रही हैं। ये मंगलसूत्र उन्होंने सिर्फ एक ब्रा के साथ पहना है। इस एड को देखने के बाद मध्य प्रदेश में भाजपा के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र ने Sabyasachi को एक चौबीस घंटे का अल्टीमेटम देते हुए कहा कि अगर इस कैंपेन को इस दौरान नहीं हटाया गया तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस अल्टीमेटम को देते हुए उन्होंने ये भी कहा कि ये एड आपत्तिजनक है और हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचाता है। वहीं BJP की लीगल एडवाइजर ने तो Sabyasachi को एक नोटिस भी इशू कर दिया है, जिसके बाद उन्होंने इस कैंपेन को हटाया और माफी भी मांगी। डाबर ग्रुप को भी अपना एक विज्ञापन हटाना पड़ा, जिसमें दो औरतें करवा चौथ मनाती हुई नजर आईं। ब्लीच प्रोडक्ट की इस एड में औरतें चेहरे पर ब्लीच लगा रही हैं और चांद के जैसे खिलने की बात करती हैं। वे एक समलैंगिक रिश्ते में हैं, जिसे सुप्रीम कोर्ट की भी स्वीकृति मिल चुकी है और धारा तीन सौ सतहत्तर भी हटाई जा चुकी है। उसके बावजूद इस एड को भी बाकी विज्ञापनों की तरह ही हिंदू संस्कृति के खिलाफ देखा गया और इसकी जमकर ट्रोलिंग और आलोचना भी हुई। वहीं भारतीय Cricket टीम के एकलौते मुसलमान खिलाड़ी Mohd. Shami को Pakistan की जीत पर ट्रोलिंग और नफरत झेलनी पड़ी। कप्तान Virat Kohli ने जब Mohd. Shami को ट्रोल करने वालों को आड़े हाथों लिया और ये कहा कि मजहब की वजह से खिलाड़ी के खिलाफ नफरत फैलाने वाले लोग दुर्बल और दयनीय हैं, तब उनकी और अभिनेत्री Anushka Sharma की महज एक साल की बेटी को सोशल मीडिया पर रेप थ्रेट्स मिलने लगे। आपको ये बता दें कि पिछले हफ्ते हुई भारत की हार और Pakistan की जीत सराहने वाले लोग अभी भी खुद की देशभक्ति का सबूत देने की कोशिश कर रहे हैं और काफी ऐसे लोग हैं जो जेलों में जूझ रहे हैं। उदयपुर में छह लोगों को, जिनमें एक स्कूल टीचर भी शामिल हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं तीन कश्मीरी छात्रों को आगरा से गिरफ्तार किया गया। उनका कसूर ये था कि उन्होंने व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया पर की थी Pakistan खिलाड़ियों की तारीफ। इसी संबंध में उत्तर प्रदेश में पुलिस ने सात लोगों को प्रदेश के पांच अलग अलग जिलों से पकड़ा। इन सात लोगों में से पांच लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया जा चुका है।
इस बात की पुष्टि खुद पुलिस ने ट्विटर पर की है। इन लोगों पर Sedition और U A P A जैसी संगीन धाराओं में आरोपी करार देने की कोशिश की जा रही है और उन्हें देशद्रोही बनाकर पेश किया जा रहा है। वहीं ये बात स्पष्ट हो चुकी है कि दूसरी टीम की जीत मनाना कोई गैर कानूनी अपराध नहीं है। The Wire से बात करते हुए जस्टिस दीपक गुप्ता ने कहा था कि Pakistan की जीत मनाना देशद्रोह कतई नहीं है। इस बात को भद्दा करार कर उन्होंने ये भी कहा था कि इन केसेस के बजाय उन मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए जो सच में जरूरी हैं।
Is it sedition to celebrate Pakistan defeating India at the World Cup?
It's definitely not sedition, but it's definitely ridiculous and ludicrous to think that this amounts to sedition.
It's not, you're saying something very important. It's not just not sedition, it's ridiculous to think it is.
Yes.
Which means that the announcement from the U P Chief Minister's office is ridiculous.
See, if they went through the various judgments on uh, sedition, celebrated judgments, which we've discussed in an earlier interview, uh, the Chief Minister would have been well advised not to issue such a tweet, because I think it's come a tweet or is it a statement? I'm not sure.
It's a tweet from the Chief Minister's office.
Uh, see, I don't know if they're aware of that famous case where a person shouted Khalistan Zindabad on sector in the Sector seventeen market, and the Supreme Court said this does not amount to sedition because there's no call to violence or to for public disorder. How does clapping? I may not support the action. That's a different, uh, you know, thing. Though in sports, why can't you even support the other side? That's the spirit of the game.
चौबीस तारीख को पाकिस्तानी कमेंटेटर Bazid Khan के उर्दू में कहे हुए शब्दों को भी एक अलग मतलब देते हुए मुसलमानों के खिलाफ हेट स्पीच के लिए इस्तेमाल किया गया। Pakistan की जीत को खान ने लेकिन कुफ्र तो टूट गया कहकर उसका वर्णन किया था। वो कहना चाहते थे कि ये पहली बार हुआ है जब Pakistan की Cricket टीम ने भारत पर विजय पाई है और लगातार खेल हारने के बाद उनका घमंड टूट गया है। वहीं भारत में दक्षिणपंथी लोगों ने इसका मतलब बदलकर उस शब्द का मतलब काफिर समझ लिया जिसका असल मतलब खुदा को ना मानने वाला होता है और मुसलमानों के खिलाफ एक नफरत भरा कैंपेन सोशल मीडिया पर जारी कर दिया। यहाँ ये बताना भी जरूरी है कि ये कट्टरपंथी सोच सिर्फ भारत तक ही सीमित नहीं है, बल्कि Pakistan में भी इस तरह की ध्रुवीकरण वाली सोच की घटनाएं देखने को मिल रही हैं। भारत Pakistan मैच में Pakistan की जीत के बाद Pakistan के गृह मंत्री शेख राशिद ने कहा कि ये इस्लाम की जीत है। ठीक बाद पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर Wakar Younis ने भी एक टीवी डिबेट शो के दौरान ऐसी ही आपत्तिजनक बात कही। उन्होंने मोहम्मद रिजवान की ग्राउंड पर नमाज पढ़ने को मैच का सबसे बड़ा स्पेशल पल बताया था।
इस बयान की काफी आलोचना हुई। कमेंटेटर हर्षा भोगले ने भी इस बयान पर गुस्सा और अपनी निराशा जाहिर करते हुए लिखा कि Cricket का काम सबको जोड़ने का है, इसे धार्मिक रंग नहीं देना चाहिए। कड़ी आलोचना के बाद Wakar Younis ने अपने बयान पर माफी भी मांगी। Mohd. Shami के खिलाफ हुई ट्रोलिंग और नफरत से भरी बातें हों या Bazid Khan और बाबर आजम के खिलाफ चली हेट स्पीच हो, खेल को खेल समझने वालों की गिरफ्तारी ही क्यों ना हो, इन बातों से ये साबित होता है कि कैसे खेल को एक इस्लामोफोबिक हथियार में तब्दील कर दिया जा रहा है। बात दरअसल खेल या एड विज्ञापनों की नहीं, बल्कि उन लोगों की और उन हिंदुत्ववादी संगठनों की है जो अस्सी प्रतिशत हिंदू आबादी को ये यकीन दिलवाने में लगे हैं कि हिंदू और हिंदू संस्कृति खतरे में है। ये वही विचारधारा और ध्रुवीकरण की राजनीति है जो मुसलमानों की शोषण और उनकी आर्थिक और सामाजिक बहिष्कार की वकालत करती रही है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।